क्या आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बहुत ज़्यादा झड़ते हैं या समय से पहले बाल सफ़ेद हो रहे हैं? और स्कैल्प में यदि डेंड्रफ की परेशानी है दोस्तों तो इन परेशानियों का हल करने के लिए आज जो मैं आपके लिए नुस्खा लेकर आई हूँ दोस्तों, इससे आपको बालों से जुड़ी हुई सभी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। आपके बाल काले, घने, मजबूत होंगे, बालों का झड़ना बिल्कुल ही रुक जाएगा। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों इस रेमेडी का। इसमें जो भी चीज़ें मैं इस्तेमाल कर रही हूँ हमारे किचन में ही मिलती हैं और ज़्यादातर इन चीज़ों का हम अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं और हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नहाने से पहले आप इसे बालों में लगा लें, बालों का झड़ना गारंटी के साथ बंद हो जाएगा। बाल काले, घने और मजबूत होंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है मेथी दाना, फेन्यूग्रीक सीड। मेथी दाने का हम खाने में इस्तेमाल करते हैं दोस्तों, साथ ही साथ सौंदर्य में इसका भरपूर इस्तेमाल किया जाता है, चाहे हेयर पैक के रूप में, चाहे फेस पैक के रूप में, चाहे किसी भी दवाई के रूप में। फेन्यूग्रीक सीड, मेथी के जो दाने हैं दोस्तों, हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमारे बालों को जड़ से मजबूत करते हैं, सिल्की और शाइनी बनाने का काम करते हैं मेथी के ये छोटे-छोटे दाने। आप एक बार इस नुस्खे को ज़रूर आजमा कर देखें। यदि बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, बाल घने नहीं हैं, बाल काले और मजबूत नहीं हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों जो मैंने यहाँ पर ली है वह है कलौंजी, जिसे कि कई जगह पर मंगरेल भी कहा जाता है। तो ये जो कलौंजी होती है दोस्तों, ये हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला करती है, बालों को नरिश करती है। दोस्तों आपने देखा होगा आजकल मार्केट में कलौंजी का तेल भी आने लगा है। आप चाहे तो घर पर भी कलौंजी का तेल बना सकते हैं। बालों को के लिए तो दोस्तों कलौंजी बिल्कुल किसी वरदान से कम नहीं है, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है कलौंजी। गिरते हुए बालों को गिरने से बचाती है, क्योंकि बाल अगर हमारे जड़ से मजबूत होंगे तो अपने आप ही हमारे बालों का गिरना रुक जाएगा। तो बालों की जड़ों को मजबूती देती है कलौंजी, साथ ही साथ सफ़ेद बालों को काला बनाती है। कलौंजी में कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, विटामिन्स होते हैं, मिनरल होते हैं, जो कि नए बाल को उगाने में मदद करते हैं। तो न्यू ग्रोथ होती है दोस्तों, जिन लोगों में गंजापन आ गया है वे भी इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर करें, 100% उन्हें रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर कलौंजी और मेथी के दाने, ये दोनों चीज़ें हमारे घर पर होती हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही सस्ता उपाय है, जिससे आपके जो बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हैं, बाल जो बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, उन समस्याओं से आपको आराम मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बड़ा ग्लास भरकर पानी लिया है दोस्तों, और इस पानी में आपको डालना है दो चम्मच मेथी के दाने। तो फेन्यूग्रीक सीड जो होता है दोस्तों, हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाने का काम करता है। हमारे बाल जो होते हैं, बालों में मोटाई आती है, कई बार हमारे बाल लंबे होते हैं परंतु बहुत पतले होते हैं, तो बालों में घनापन आता है। और आज मैं आपको इस वीडियो में दोस्तों दो अलग अलग चीज़ें बता रही हूँ। हेयर सीरम बनाना भी बता रही हूँ और साथ ही साथ हेयर पैक बनाना भी बता रही हूँ। किसी भी चीज़ को हम वेस्ट नहीं करेंगे, इन्हीं दो चीज़ों से ही आज हम ये सब चीज़ें बना रहे हैं। तो दोनों को मैंने इस पानी में डाल दिया है, इसे पाँच दस मिनट ऐसे ही रहने दें, कम से कम आप पानी में ही डूबे रहने दें। उसके बाद हम इसे उबलने रखेंगे। तो 10 मिनट के बाद मैंने इस पानी को उबलने रख दिया है, गैस चालू कर दी है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम पर कम से कम आपको इसे पाँच से सात मिनट तक पकाना है ताकि कलौंजी और मेथी दाने के सारे पोषक तत्व इस पानी में आ जाएं, ताकि हमारा ये जो मैजिकल हेयर वाटर बनकर तैयार हो रहा है दोस्तों, इसका सारा असर हमारे बालों को मिल सके। अगर बालों की जड़ मजबूत होगी तो बालों का गिरना रुक जाएगा। बालों में यदि हम मेथी दाना और कलौंजी का पानी लगाते हैं तो अगर हमारे स्कैल्प में किसी भी तरह का इन्फेक्शन है या फिर डैंड्रफ की समस्या है तो डैंड्रफ की समस्या भी हल होगी। तो बहुत ही बढ़िया हेयर सीरम बनकर तैयार होने वाला है। तो कम से कम तीन से चार मिनट हो गए हैं इसे में उबलते हुए। गैस की फ्लेम मैंने स्लो रखी है और आप इस मैजिकल हेयर सीरम को बनाकर रख भी सकते हैं। ऐसा नहीं दोस्तों कि आपने एक बार बनाया एक ही बार यूज़ करना, आप इसे बनाकर पंद्रह बीस दिन के लिए भी आप बनाकर रख सकते हैं। आप चाहें तो इसे फ्रीज में रख दें और आप चाहें तो ठंड का मौसम है तो हल्का सा आप इसे गर्म भी कर सकते हैं, हल्का सा गर्म कर लें अगर ठंड है। गर्मी के मौसम में तो आप ऐसे ही लगा सकते हैं। तो करीब करीब छः से सात मिनट हो गए हैं उबलते हुए और बस इतना ही आपको उबालना है। पानी का रंग चेंज हो चुका है और कलौंजी और मेथी दाने की सारी प्रॉपर्टी इस पानी में आ चुकी है। और ये जो हेयर सीरम है दोस्तों, यकीन मानिए आपके बालों को घना बनाएगा, आपके बालों में नेचुरल तरीके से कालापन आएगा। अगर गंजापन है तो गंजापन भी दूर होगा, नए बालों, नए जो बाल हैं वो उगना स्टार्ट होंगे। तो बस छन्नी की सहायता से मैंने इसे छान लिया है। ये हमारा हेयर सीरम बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आप सोच रहे हैं अरे मेथी दाना और ये कलौंजी है, इसका हम क्या करें? दोस्तों इसका भी अभी मैं आपको हेयर पैक बनाना भी बता रही हूँ। तो ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, अभी तो मैंने इसे छान लिया है, थोड़ा ठंडा करने रखते हैं हम इसे। और इसे गर्ल्स और बॉयज़ दोनों लगा सकते हैं, मेल फीमेल दोनों लगा सकते हैं। बालों से जुड़ी हुई हर तरह की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा। अब इसमें आपको डालना है आधा नींबू का रस, लेमन जूस, जो कि हमारे बालों में चमक लाता है, बालों में जो किसी भी तरह का इन्फेक्शन होता है उसे दूर करता है, डैंड्रफ की समस्या हल होती है। साथ ही साथ जो हमारे बाल हैं, लेमन जूस लगाने से, डालने से इन्फेक्शन दूर होने के साथ साथ बाल हमारे मजबूत भी होते हैं। बालों को नरिश करता है, नेचुरल तरीके से बालों में चमक आती है।
और ये जो कलौंजी और ये मेथी के दाने हैं दोस्तों, इसका अब आपको बढ़िया अच्छा फाइन पेस्ट बनाना है। और इसका फाइन पेस्ट जो कि हम बना रहे हैं हेयर पैक। एक बार आप इस सीरम को बनाकर रखें दोस्तों और इस पैक को भी आप अपने बालों पर लगाएं, आप देखेंगे कि आपको इतना फ़ायदा मिलेगा कि जो बाल हमारे समय से पहले सफ़ेद होने लगे हैं, बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, डैंड्रफ की समस्या है दोस्तों, या फिर बाल लंबे तो हैं परंतु घने नहीं हैं, उस समस्या से भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने इसमें डाल दिया है, ग्राइंडिंग जार लिया है, छोटा वाला पॉट लिया है मैंने, ताकि मुझे पीसने में आसानी हो। अच्छा चिकना पीसें, मोटा मोटा पीसेंगे ना दोस्तों तो कई बार बाल से इसके टुकड़े टुकड़े अलग होके गिरने लगते हैं, इसलिए बिल्कुल फाइन स्मूथ सा पेस्ट बना ले और बहुत आसानी से ये पिस जाता है क्योंकि पानी में अच्छी तरह उबल चुका है। और इस पेस्ट को आप अपने बालों पर लगाएं, अपने स्कैल्प पर लगाएं, अपने बालों की पूरी लंबाई पर लगाएं और लगाकर कम से कम आपको इसे एक घंटे ज़रूर रखना। उसके बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं किसी भी हर्बल शैम्पू से। तो ये देखिए कलौंजी और मेथी दाने का हेयर पैक बनकर बिल्कुल तैयार है, जो कि आपकी बालों से जुड़ी हुई सभी समस्याओं को दूर करेगा। जो दो मुँहे बाल हो जाते हैं ना दोस्तों, आपने देखा होगा नीचे नीचे से हमारे जो बाल होते हैं, दो मुँहे स्प्लिट एंड की समस्या हो जाती है, वो सभी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। यदि बालों की केयर की जाए दोस्तों तो बाल हमारे हेल्दी रहते हैं, लंबे, घने और मजबूत रहते हैं। बालों की झड़ने की समस्या भी हल होती है। अब आपको इस हेयर पैक में डालना है एक चम्मच कोकोनट ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है दोस्तों तब तो आप ज़रूर डालें, हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है ऑलिव ऑयल। नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं, आपको बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे पास तो यहाँ पर ऑलिव ऑयल है, एक बड़ा चम्मच ऑलिव ऑयल डालूंगी मैं। तो बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है, हमारे स्कैल्प को नरिश करता है। इससे हमारे बाल जो होते हैं वह जड़ से मजबूत होते हैं और अपने आप ही बालों का झड़ना रुक जाता है। तो आप इस पैक को सप्ताह में एक बार लगा सकते हैं और जो हेयर सीरम बनाया है इसे तो आप दो से तीन दिन में एक बार ज़रूर लगाएं। और जो हेयर सीरम है दोस्तों, ये देखिए मेरे पास एक स्प्रे की बॉटल है, शायद आपके पास भी होगी कोई भी पुरानी बॉटल, आजकल तो बहुत सारे लोशन में आती हैं ऐसी बॉटल, नहीं तो आपको किसी भी प्लास्टिक के सामान की दुकान में भी ये बॉटल मिल जाएगी। नहीं है तो कोई बात नहीं, आप रुई के फोहे से भी इसे लगा सकते हैं। तो ये हमारा मैजिकल हेयर सीरम बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आपको अपने बालों में बहुत अच्छी तरह से स्प्रे करना है, स्कैल्प पर लगाएं, बालों की पूरी लंबाई पर लगाएं। बालों की केयर करेंगे ना दोस्तों तो बाल आपके हमेशा ही हेल्दी रहेंगे, बालों का झड़ना बंद होगा। आप चाहें तो तीन चार दिन में एक बार इसे ज़रूर लगाएं। इसके बाद आपको हेयर वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। ये सीरम बहुत ही फ़ायदेमंद है और इसे लगाने के बाद आप बहुत अच्छे से मालिश कर इस हेयर सीरम को लगाने के बाद आपको बहुत अच्छी तरह से मसाज करना है ताकि सभी का पोषक तत्व आपके सिर में जा सके, स्कैल्प में जा सके और बाल अच्छे मजबूत हों। तो आप मेरी बेटी के बाल देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं, छोटी है, लंबाई भी आप देख सकते हैं बालों की, साथ ही साथ बाल अच्छे घने हैं। तो आप अपने तेल लगे हुए बालों में भी इस हेयर सीरम को लगा सकते हैं। और ये जो हेयर पैक है इसे किस तरह से लगाना है चलिए बताते हैं। इस तरह से हाथों में लें इस पैक को, बस इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा ये पैक होना चाहिए। खूब अच्छी तरह से अपने स्कैल्प पर लगाएं, पूरे बालों की लंबाई पर लगाएं। ये देखिए आपको इस तरह से मैं लगा कर दिखा रही हूँ। पूरे बालों में मेरी बेटी अभी नहीं लगा के दिखा पा रही है क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा सर्दी भी है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, शाम का समय है, इसलिए आप भी कोशिश करें कि धूप के समय ही, दिन में ही इस पैक को लगाएं। एक घंटा लगा कर रखें, उसके बाद आप किसी भी माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर सकते हैं। इस तरह से इसे आपके स्कैल्प पर, बालों की लंबाई पर लगाना है, फिर हेयर वॉश कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। Thank you so much for watching my video.